हेलो फ्रेंड्स, मैं पूर्वा और मेरे किचन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। स्पेशली बच्चे तो इस रेसिपी को बहुत ही पसंद करेंगे। हम इस रेसिपी को बहुत कम सामान में बनाएँगे। होप आप सबको ये बहुत पसंद आएगी। हम बनाएँगे बिस्किट केक तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आज हम बिस्किट केक बना रहे हैं तो उसके लिए हमने एक पैकेट ओरियो बिस्किट का लिया है। साथ ही हमने लिए हैं चार हैप्पी हैप्पी बिस्किट पैकेट्स। सभी बिस्किट्स को हम पैकेट से बाहर निकाल लेंगे और ये हमने चौको वाले बिस्किट्स लिए हैं। इसी तरह से हम ओरियो बिस्किट निकालेंगे। ओरियो बिस्किट के बीच में जो वाइट कलर की क्रीम आती है उसे हम हटा देंगे और इसे हम बाद में काम लेंगे। सारे बिस्किट की क्रीम हमने इस तरह से अलग कर ली है और इसे एक कटोरी में हमने इकट्ठी की है। अभी हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें सारे बिस्किट्स को तोड़ के डालेंगे। इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। आज हम केक कढ़ाई में बनाएँगे तो उसके लिए हमने एक कढ़ाई गैस पर रखी है। हम इसमें डालेंगे बेकिंग नमक। दो तीन बार हमने इस नमक से बेकिंग किया है और अभी हम इसमें अच्छे से बिछा देंगे। पर एक लीड लगा देंगे और इसे ढककर हम 10 मिनट के लिए प्री हीट करेंगे। बिस्किट्स को हमने ग्राइंड कर लिया है और हमने इसका एक फ़ाइन पाउडर बनाया है। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम इसमें दूध ऐड करेंगे तो इसके लिए हमने एक कप दूध लिया है। दूध को हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जितनी हमें रिक्वायर्ड होगी उसी हिसाब से हम दूध डालते रहेंगे। इसे मिक्स करेंगे, इसमें किसी भी तरह का कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। और अभी हमने सारा दूध डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है और इस तरह का बैटर हमें चाहिए। छोटा चम्मच हम बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। हम इसे मिक्स कर लेंगे और फटाफट से इसे केक टिन में डाल देंगे। हम एक केक टिन लेंगे तो मैंने यहाँ पर राउंड वाली केक टिन ली है, आप कोई भी केक टिन ले सकते हैं। इसे घी से ग्रीस कर देंगे। तो चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब हम इसमें एक बटर पेपर लगाएंगे, को भी हम अच्छे से ग्रीस कर देंगे।
हम बैटर को केक टिन में डाल देंगे। टिन को थोड़ा टैप कर देंगे ताकि इसमें कोई बबल्स नहीं रहे। टिन को हमें पूरा नहीं भरना है, इसे थोड़ा खाली रखना है। इधर बेकिंग कढ़ाई भी प्री हीट हो गई है और इस पर हम एक लोहे की जाली लगा देंगे। हम केक टिन रख देंगे, लीड लगा देंगे। उसे 35 से 40 मिनट के लिए हम बेक करेंगे। बाद एक बार हम इसे बीच में चेक कर लेंगे। अच्छे से बेक हो रहा है, आपको पास से दिखाती हूँ। का बॉल लेंगे, इसमें वो डालेंगे हॉट चॉकलेट पाउडर। दो चम्मच के करीब हम हॉट चॉकलेट पाउडर लेंगे। हम लेंगे ये वाला चोको पाउडर, तो इसके भी हम दो चम्मच लेंगे। इसका चोको सिरप बनाएंगे तो इसके लिए हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालना होगा। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें किसी भी तरह का कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। अच्छे से मिक्स हो गया है और इसमें हमने चार से पाँच चम्मच दूध की यूज की है। इधर केक भी बेक हो रहा है, आप देख सकते हैं केक थोड़ा फूल गया है। कुक होते हुए 25 मिनट हो गई है। को कुक होते हुए 40 मिनट हो गई है और अभी हम इसकी लीड हटा देंगे। अब हम केक को चेक करेंगे एक टूथपिक से। टूथपिक क्लियर निकल रही है, इसका मतलब कि केक हमारा बन गया है। फ्लेम बंद कर देंगे। इसे पाँच मिनट के लिए फिर से ढककर रख देंगे। पाँच मिनट के बाद इसकी लीड हटा देंगे और इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे केक टिन को। हमें इसे आराम से बाहर निकालना है क्योंकि ये बहुत गर्म है। ठंडा करेंगे, इसके बाद इसे डीमोल्ड करेंगे। इसे ठंडा हो गया है और ये बहुत ही अच्छा केक बना है। चॉपिंग बोर्ड पे केक टिन को उल्टा कर देंगे। आसानी से बाहर आ गया है और अभी हम इसका बटर पेपर हटा देंगे। केक को सीधा कर देंगे और आप देख सकते हैं कि केक बहुत ही अच्छा बना है। और केक को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम बनाएंगे चोको सिरप, तो इसके लिए हमने गैस पर ये बाउल रख दिया है और इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। थोड़ा गाढ़ा बनाना है। हम इसमें मिक्स करेंगे बिस्किट की जो वाइट क्रीम हमने निकाली थी वो वाली इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें थोड़ा गाढ़ापन आएगा। अच्छे से मेल्ट करेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे।
अच्छे से मेल्ट हो गई है और चोको सिरप भी गाढ़ा हो गया है। अभी हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। एक प्लेट लेंगे और इस पर हम एक जाली लगाएँगे। पर हम केक रख देंगे। हम इस पर चोको सिरप डालेंगे तो वो प्लेट में ही गिरे। हम थोड़ा थोड़ा करके चोको सिरप केक पर डालेंगे। चारों तरफ़ फैलाते रहेंगे। चम्मच की सहायता से चारों तरफ़ फैला देंगे। हम इसको थोड़ा डेकोरेट करेंगे तो इसके लिए हमने एक डेयरी मिल्क ली थी। डेयरी मिल्क को हमने ग्रेट कर लिया था और अब हम इसके चारों तरफ़ लाइन बना देंगे ताकि केक देखने में अच्छा लगे। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन का बटन ऑल पर सेट कर दीजिएगा ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। आगे भी मैं आप लोगों के साथ नई नई रेसिपी के साथ वीडियो लेकर आती रहूँगी। अब हम केक को आधे घंटे के लिए फ्रीजर में रखेंगे सेट होने के लिए। फ्रीजर से आधा घंटे के बाद हमने केक निकाल लिया है और ये बहुत ही अच्छा केक बना है। सिरप अच्छे से सेट हो गई है और अभी हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। चाकू से केक को काटेंगे। स्पंजी और सॉफ्ट केक बना है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा केक बना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।